Hello everyone, तो आज इस विड़ में J-Advance 2024 का एक बहुत ही simple question जो की chemical bonding जो chapter है उससे काया हुआ है और ये एक octrate tool पे questions है, questions में आपको पूछा जा रहा है जे options जो A, B, C, D है इसमें से कौन सा ऐसे options है, जिसमें कम से कम तीन molecule जो है, जिसका octrate complete है तो यहाँ पे सब को check करना है, बहुत ही simple सा concept होता है octrate tool, जिसके surrounding में कितना electron होना चाहिए 8 electron होना जाहिए, तो कौन-कौन से molecule है, जिसका octrate complete है, कम से कम तीन होना चाहिए तो questions को देखते हैं, बहुत ही simple सा question है, एक करके चेक करते हैं तो यहाँ पे जो ano जो molecule होता है, ano molecule क्या होता है, odd electron species है और इसका octrate complete नहीं होता है यह आपके NCRT book में भी mention, NO2 हो गया, यह भी क्या है, odd electron species, इसका भी octrate complete नहीं होता है sulfur, H2SO4 का अगर बात करें, H2SO4, तो यहाँ पे H2SO4 के surrounding में, यहाँ पे expanded octrate मतलब 8 से ज्यादा electron है, तो यह भी नहीं होगा अगर हम बात करें, और भी क्या options है, BCL3, BCL3 जो होता है, यह boron का compound है और यह electron deficit होता है, और यह भी नहीं होगा तो एकट करके option को eliminate करके हम इस questions को कर सकते हैं, तो NO यहाँ पे नहीं है यहाँ पे NO2 है, और यहाँ पे H2SO4 है, लेकिन आपके पास कितना होना चाहिए, तीन molecule होना चाहिए तो B option तो नहीं होगा अगर हम C का बात करें, तो यहाँ पे BCL3 है, NO है, NO2 है, और यहाँ पे क्या है, H2SO4 तो यह options भी नहीं होगा अगर हम बात करें, जो D option है, CO2 है, BCL3, BCL3 का opted complete नहीं है, बाकी सबका यहाँ पे complete है तो यहाँ पे जो option होगा, A और D, तो यह बेहर भी simple सा questions है, और इस तरह का questions, J.E. Advance 2024 में पूछा गया है तो आपको concept को अच्छे से समझना है, बहुत tough questions नहीं आते हैं, यह मान के चलना है, और अच्छे से prepare करना है ताकि जो next exam होगा, J.E. N. का exam होगा, या फिर J.E. Advance का exam होगा, जो future में आप दोगे उसके लिए बहुत beneficial होगा